असलाम ओलेकुम स्टूडेंट्स वल्कम तो मैं चैनल मैंट्स वित असद आज हम क्लास इट मैंट्स कांट्डाउन सेकिंड एडिशन का सवाल साथ सॉल्व करने दिया रहें उसमें बोले कि दो प्रोड़क्ट ऑफ टू पॉजिटिव नंबर्स इस नाइन होल 18 मैं 25 एंड व और उसमें से एक दूसरे के तीन गुना ज्याद है फाइंड नंबर्स वो नंबर्स फाइंड आउट करें तो सबसे पहले डेटा बनाना होते हैं प्रोड़क्ट ऑफ टू पॉजिटिव नंबर नैन राइट 18 मैं 25 कैसे बढ़ेंगे नैन राइट 18 मैं 25 यह नाइन होल 18 मैं 25 लेट सपोस करने हैं फर्स नंबर है एक्स के बराबर अब उन्होंने स्टेट्मेंट में साफ गिवन है थे के एंड वन ओफ देम यह अगर एक एक से तो दूसरे करोगा 3 times the other 3x सेकिंड नंबर इस 3x according to condition 3x multiply by x is equal to 9 right 18 मैं 24 5 sorry 3x को x से किया देखे basis से में power 8 हो गई 1 plus 1 power 2 3x square is equal to इसको solve किया तो यह 243 upon 25 हमें x की value चाहिए तो x square को हम इदर ही रहने देंगे 3 दा multiply और उदर जाके divide हो जाएगा 3 1 जा 3, 3 8 जा 24, 3 1 जा 3, 81 upon 25 है अब हम क्या करेंगे दोनों तरफ square root लेंगे square से root cancel 81 बरा अंडर root 81 बराबर होता है 9k और 25 बराबर होता है 5k तो first number कैसे find out करेंगे 9 9 by 5 ता first number तो इसको simply divide करेंगे 1 right 4 by 5 second number क्या करेंगे 3 गुना ज्यादे था न तो पहले number जो आया जैसे first 9 by 5 है तो multiply कर रहेंगे 3 से तो यह बन जाएगा 9 3 त 27 upon 5 को solve करेंगे तो आएगा 5 right 2 by 5 अब नेक्स सवाल the product of two positive numbers is 5 right 5 by 64 and their itself is 3 right 1 by 4 के दो positive numbers है उनका product इसके बराबर है और itself इसके बराबर है highest common factor as you all know find the square root of calcium of two numbers याने square root तो find करने लेकिन किसका LCM of two numbers उन दोनों number का तो डेटा लिखेंगे product of two numbers 5 right 5 by 64 and safe 3 right 1 by 4 solve कर ले चाहे इदर के ले या नीचे कर ले 4th is of 12 12 plus 1 13 13 upon 4 square root of LCM of two numbers तो students तेके product of LCM and HCF is equals to product of two numbers दोनों numbers का product 5 right 5 by 64 है 64 5 से पहले multiply होगा पर उसमें add हो जाएगा 325 upon 4 आजाएगा अब देखें LCM multiply by 13 by 4 है तो जब हम इस number को उदर लेके देंगे तो यह उलेट हो देगा recipe local 13 उपार था अब 13 यू याने 13 नीचे 4 उपार तो देखें 4 वान्जा 4 4 16 दो 64 13 वान्जा 13 13 तूजा 26 इदर के रही होगा 65 35 जा 65 आगे देखें LCM अडरो 25 अपन 16 का 25 अब हमें इसका square लेने हैं तो हम square लेंगे तो आगा 5 आपन 4 यह का answer अब है 9 सवाल इसका बैसिकली 9 सवाल के वर्डिंग में आपको समझा देता हूं कि वर्डिंग में क्या बोले हैं वर्डिंग में यह बोले कि एक ऐसे नंबर find out करें जो अपने आप से multiply होकर यह नंबर देता हूं जिसे मिसाल के तोर पर 25 कैसे बनते हैं तो इसी हिसाफ से कि यह नंबर कौन से नंबर से multiply होकर बना है तो देखें डिविजिन में से स्क्राइरोट लेंगे प्यारिंग करने पहले तो नं सप्रेट कर लेंगे तो नंस अप्रेट बचाथ थी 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 थीज़ा थी थीजिए नंग थी फर्टी फॉर प्र्टी से नंगे 60, 60, 0 से 0, क्योंकि अगर हम 1 लगाते हैं, तो यह 44 से greater than हो जाएगा, 0 प्लस 0, 6 as it is, अब डेसिमल इदर है, डेसिमल को आप अपर प्लेस कहाते हैं, 57 का प्यार होतार लेंगे, 4457 हो जाएगा, 607 को 7 times करेंगे तो 4249, 7 प्लस 7, 4, 1 carry, 1 as it is 6, अब अगर इदर हम 3, 8 करवाते हैं तो 6143 को 3 times किया तो आपका answer आएगा, 18,429, 3 प्लस 3, 6, 4, 1, 6, अब अगर इदर 48 करवाते हैं जिसे, तो यह मंदे का 61, यह प्यार आएगा 56 का, इदर 48 करवाते हैं, तो यह मंदे का 61,464, 61,464 को multiply करेंगे 4 से, तो आपके पास answer आएगा, 2,045,8856, जब अगर 0 बद किया, तो कौन सा नमबर है, बैसे किने, 30.734, तो हम लिखेंगे, So 944.478576 is obtained, हमने हासल किया, when we multiplied, जब हमने multiplied किया, 30.734 with itself जब हमने 30.734 को, 30.734 से multiply किया, तो हमने जाकर यह नमबर मिलते हैं, Okay students, I hope clear हो गई होगी बात, देखने एक सवाल, इस सवाल को एक बात, गोहर से, अब है, question number 10, इस सवाल में बोले के area of square garden है, square garden है, उसका area 331.24 square meters है, find the length of railing required to fence है, उसे fence केनने के लिए, कितनी railing की ज़र्वात है, तो अगें, पहले data link ले, area of garden है, इसके बराबर railing required to fence, again square root ले ले 1, 1, 1, 1, pairing मना के 3 separate बनचे ले 1, 1, 1, 1, 8 होगा, 2 होगा, 31 का पहरागा, 28 को एक टाम्स के लेट टो 118, 24, 8 प्लेस 8, 16, एक गया उपा, 2 प्लेस 1, 3, 36, 36 के साथ, अगर हम 2, 8 करवातें तो यह बनचे लेट, 362, 362 को टू टाम्स के लेट, 724, रिबेंड है 0, तो basically answer क्या है, under root 3, 31.24 बराबर है, 18.2 के, अब हमें square का, मनब जिससे square काड़ा ना था न, तो हम क्या करेंगे, square के 4 sides होती हैं, 4 equal sides होती है, तो 18.2 को 4 से multiply करना देंगे, तो उस dwelling की value हमें मालूम होजएगी, जिसकी जरुआ थे, यानिके, 18.2 को 4 से multiply किया, तो 72.8 मिंटर रेलिंग रिक्वाइड है, गार्डन को फुरिंज करने के लिए, तो students, I hope आपको आज के लेक्चर पसंद आया होगा, अगर आप मेरे चैनल बने हैं, तो चैनल को सब्स्क्राइब करें, और साथ ही बेल आकन प्रेस करें, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए रखेंग आपना खयाल, अलाफेस,